तो अब हम यहाँ पे पढ़ेंगे Petroleum के बारे में। तो सबसे पहले इसकी कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स देख लेते हैं। Petroleum is a dark colour thick crude oil found deep below the ground in certain areas. तो Petroleum जो होता है वो काले कलर का पदार्थ होता है, थिक क्रूड ऑयल जैसा होता है और यहाँ पे कहाँ पे पाया जाता है, कुछ चुनिंदा जगहों पर पाया जाता है और ये अंडर द सी मिलता है। कहाँ पे मिलता है Petroleum? हमें जो प्रोडक्ट मिलता है अंडर द सी मिलता है, ठीक है। सेकंड पॉइंट बोला गया है petroleum is a complex mixture of compounds known as hydrocarbons. तो यहाँ पे जो Petroleum होता है कॉम्प्लेक्स मिक्सचर होता है, किसका होता है, हाइड्रोकार्बन्स। तो यहाँ पे हाइड्रोजन प्लस कार्बन का मिक्सचर होता है। हाइड्रोकार्बन मतलब यहाँ पे हाइड्रोजन प्लस कार्बन की बात हो रही है। अब यहाँ पे बोला गया है how petroleum was form. तो Petroleum जो प्रोडक्ट बनता है वो कैसे बना है यहाँ पे वो हमें बताना है। Petroleum was form by the decomposition of the remains of tiny plants and animals buried under the sea millions of years ago. तो Petroleum में होता क्या, जो लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं, जो एक्वेटिक एनिमल्स होते हैं, वो मर जाते हैं और मरने के बाद वो क्या होते हैं, कुछ सालों तक वो वहाँ पे नीचे दबे रहते हैं। जब दबे रहने की वजह से वो यहाँ पे क्या होते हैं, हमारे Petroleum प्रोडक्ट में चेंज हो जाते हैं, जिसको यहाँ पे fossil fuels भी बोला जाता है। Their dead bodies sank to the bottom of sea and were soon covered with mud and sand. तो यहाँ पे जो उनकी डेड बॉडीज होती है वो क्या होती है, थोड़े दिनों तक तो वहाँ पे क्या होती है, तैरती रहती है और जैसे टाइम बीतता रहता है वो यहाँ पे क्या होती है, बरीड हो जाती है सी के अंदर और वहाँ पे जैसे कि जो मड होते हैं, जो कीचड़ होती है, जो सैंड होती है, मिट्टी होती है, उसके नीचे वहाँ पे दब जाती है। Due to high pressure, heat, action of bacteria and in the absence of air, the dead remains of tiny plants and animals were slowly converted into petroleum. तो यहाँ पे जब वो नीचे दब जाते हैं तो नीचे दबने पे वहाँ पे क्या होता है, प्रेशर भी वहाँ पे हाई होता है, टेम्परेचर भी वहाँ पे हाई होता है और वहाँ पे बैक्टीरिया जो एक्शन करते हैं, जो वहाँ पे बैक्टीरिया लग जाते हैं और वहाँ पे हवा की भी कमी रहती है। तो जो डेड रिमेन्स होते हैं, जो कि प्लांट्स और एनिमल्स होते हैं, वो यहाँ पे क्या होते हैं, धीरे धीरे कन्वर्ट होने लगते हैं Petroleum में और इनको कन्वर्ट होने में Petroleum में काफ़ी साल लग जाते हैं, काफ़ी लाखों साल लग जाते हैं। अब देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट। तो अब हम यहाँ पे पढ़ेंगे occurrence and extraction of petroleum के बारे में कि ये कहाँ पर पाया जाता है और Petroleum प्रोडक्ट को कैसे निकाला जाता है। तो हमें पता है जो Petroleum प्रोडक्ट है वो यहाँ पे कहाँ पे पाया जाता है, अंडर द सी पाया जाता है और इसको कैसे निकालते हैं हम यहाँ पे इसको पढ़ेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे सर्वे किया जाता है कि ये Petroleum कहाँ पर मिल सकता है और Petroleum के साथ साथ हमें नेचुरल गैस भी मिल जाती है और कहीं कहीं पे सिर्फ नेचुरल गैस होती है और Petroleum नहीं होता। तो सबसे पहले वहाँ पे जब सर्वे करने के बाद वहाँ पे वेल्स लगाए जाते हैं और वेल्स में एक ड्रिलिंग मशीन होती है जो नीचे ड्रिल करती है। तो ड्रिल करने से पहले सबसे पहले इनको यहाँ पे क्या मिलता है, इम्पीवियस रॉक मिलता है। उसके बाद यहाँ पे नेचुरल गैस मिलता है और जब नेचुरल गैस मिलता है वो काफ़ी हाई प्रेशर से ऊपर जाता है। क्या जाता है, काफ़ी हाई प्रेशर से ऊपर जाता है। उसके बाद यहाँ पे इनको क्या मिलता है, Petroleum ऑयल मिलता है। क्या मिलता है, Petroleum ऑयल, जो कि यहाँ पे किसका मिक्सचर होता है, वाटर सेल्ट का मिक्सचर होता है और यहाँ पे कुछ इम्प्यूरियस रॉक के बीच में रहता है।
उसके बाद यहाँ पे हमें वाटर मिलता है। तो हमें पता है जो वाटर है और जो ऑयल है, जो ऑयल क्या होता है काफ़ी थिक होता है और वाटर के ऊपर फ्लोट करता है, इसलिए यहाँ पे वाटर पहले नहीं मिला, सबसे पहले हमें यहाँ पे नेचुरल गैस, उसके बाद यहाँ पे ऑयल, फिर यहाँ पे वाटर मिला। और सबसे पहले जो यहाँ पे खोज, यहाँ पे सबसे पहले जो Petroleum प्रोडक्ट निकाला गया था वो कहाँ पर निकाला गया था? वो निकाला गया था हमारा पेनिसिल्वेनिया यूएसए में निकाला गया था। कहाँ पर? पेनिसिल्वेनिया यूएसए में निकाला गया था 1859 में। कब निकाला गया था? 1859 में। और इंडिया में भी हमारे कुछ यहाँ पे Petroleum प्रोडक्ट निकाले जाते हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ। असम में निकाले जाते हैं, गुजरात में निकाले जाते हैं और मुंबई में निकाले जाते हैं। और भी जगह जैसे कि यहाँ पे near the basins of Godavari and Krishna rivers, तो यहाँ पे गोदावरी और कृष्णा रिवर्स में भी निकाले जाते हैं। तो यहाँ पे 1000 मीटर वहाँ पे डेप्थ की जाती है अंडर द सी या अंडर द रिवर, और वहाँ पे हमारा Petroleum प्रोडक्ट क्या करता है, निकलता है। वो सर्वे पे डिपेंड करता है कि हमारा कितना नीचे यहाँ पे ड्रिल करना है और उसके बाद जो प्रोडक्ट निकलेंगे। और जैसे कि मैं आपको आपको पहले ही बताया था, हर जगह ऐसा नहीं है कि वहाँ पे हमें मिल जाए, कहीं कुछ सर्टन एरियाज़ में होता है, इसलिए सर्वे करना ज़रूरी होता है। तो सबसे पहले यहाँ पे गैस मिलता है और कहीं कहीं पे Petroleum प्रोडक्ट नहीं मिलता, सिर्फ कहीं कहीं पे क्या मिलता है, गैस ही मिलता है। तो सबसे पहले हमें नेचुरल गैस, फिर ऑयल, फिर उसके बाद यहाँ पे वाटर होता है और फिर दोबारा यहाँ पे रॉक आना स्टार्ट हो जाते हैं। होप आपको ये समझ में आ गया होगा। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ।